Hello everyone, welcome back to our YouTube channel. तो आज हम ओले के बारे में बात नहीं करेंगे, आज हम बात करेंगे OLA के बारे में। तो OLA तो सभी जानते हैं यार, ये भी क्या बात करने वाली बात हुई। तो ये बात करने ही वाली बात है क्योंकि आज हम OLA कैब के बारे में बात नहीं करेंगे, OLA के ईवी के बारे में बात करेंगे। OLA EV सुना तो होगा। तो OLA ने कसम खा ली है कि यार मैं आऊँगा और ईवी का मार्केट पूरा डिसरप्ट कर दूंगा, तहस नहस करेगा, भूचाल आ जाएगा, बवंडर कर देगा थारा भाई, आह। ठीक है।
थरा पाई चोगिंदर।
तो OLA ने बहुत ही अच्छे से ठान ली कि वो पूरा डिसरप्ट कर रहे हैं मार्केट ईवी के सेगमेंट पे, और स्पेशली ईवी के सेगमेंट में बोले तो टू व्हीलर के सेगमेंट पे। पर क्या आपको लगता है कि OLA डिसरप्ट कर पाएगा मार्केट? तो वही हम जानेंगे इस वीडियो में। तो आपको जान के हैरानी नहीं होनी चाहिए कि पिछले फाइनेंशियल ईयर में डेढ़ करोड़ टू व्हीलर सेल हुए थे, डेढ़ करोड़। और आपको ये भी जान के हैरानी नहीं होनी चाहिए कि अप्रॉक्स 75% हर चार में से तीन पैसेंजर व्हीकल एक टू व्हीलर है। तो OLA को इससे क्या फ़ायदा होगा? तो OLA चाहता था कि हम आएंगे और एक नई चीज़ इंट्रोड्यूस करेंगे। वो नई चीज़ क्या है? वो एक OLA बाइक इंट्रोड्यूस करना चाह रहे थे, एक ईवी बाइक जिसमें रनिंग कॉस्ट कम होगा, मेंटेनेंस कॉस्ट कम होगा और थोड़े सस्ते में भी ख़रीद लेंगे ना यार उसे। तो वो सोच रहे थे कि यार कितना ही पैसा ही पैसा होगा। बट OLA आता है, OLA अपने प्रोडक्ट्स को मार्केट करता है, OLA उससे बुकिंग के भी पैसे लेता है, पर अभी तक OLA ने कायदे की डिलीवरी नहीं की यार। तो क्या हम इस वीडियो में इसके बारे में जानेंगे? जी नहीं, हम इसके बारे में भी नहीं जानेंगे। हम जो जानना चाहते हैं कि OLA के जो थॉट्स हैं ईवी को EV market डिसरप्ट करने के लिए, तो क्या वो थॉट उसके सक्सेसफुल होंगे कि वो सिर्फ ख्याली ही पुलाव पका रहा है या हवा में तीर चला रहा है? तो अभी इंडिया के टू व्हीलर सेगमेंट को हीरो, बजाज, टीवीएस, होंडा जैसी कंपनियां पूरे तरीके से डोमिनेट करती हैं। ठीक है, अगर कोई भी कंपनी आती है तो उनको ये टिकने भी नहीं देंगे। पर ये तो ईवी के पीछे इतनी बुरी तरीके से नहीं भाग रहे, तो OLA क्यों भागना चाह रहा है? OLA जो मेरे को समझ में आता है, OLA चाहता है उसको फर्स्ट मूवर एडवांटेज मिले, जो कि वो जल्दबाजी के चक्कर में खो ही चुका है। और दूसरी बात यह है, OLA को मान लेनी चाहिए कि वो अब फर्स्ट मूवर एडवांटेज उनको नहीं मिलने वाला, क्योंकि ईवी एक ऐसा स्पेस है जहाँ पे वर्किंग कैपिटल के साथ साथ कैपिटल एक्सपेंडिचर भी बहुत ही ज़्यादा होना है। और OLA के पास इतने पैसे आएंगे कहाँ से? ठीक है, आपको जो है इन्वेस्टर्स पैसे देंगे, पर कितने ही आपको पैसे दे देंगे कि आप जो है उससे एक ऐसा बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर बनाते हो कि आप हीरो, बजाज, टीवीएस और होंडा को आप मिट्टी में मिला दोगे। तो मुझे को लगता है कि ये थोड़ा सा मुश्किल होने वाला है OLA के लिए। और अगर स्पेसिफिकली बात करें तो मैं तो सोचता हूँ ये नामुमकिन ही होने वाला है OLA के लिए। आज के ईवी के मार्केट में हीरो और ओकिनावा अगर मिल जाए तो अप्रॉक्स 50% यानी हर दो में से एक गाड़ी जो है इन दोनों कंपनियों में की, इन दोनों कंपनियों में से एक की होगी। और इसमें एक और बड़ा प्लेयर है एम्पियर। तो ये तीनों जो है बहुत ही बड़ी कंपनियां हैं, जिसमें से हीरो का अप्रॉक्स 1/3 मार्केट है। ऑब्वियसली मैं EV segment की बात कर रहा हूँ, तो EV segment में Hero is leader till now, Hero के आसपास भी कोई नहीं है। तो हीरो की ईवी इतने ज़्यादा नंबर में मार्केट में एक साथ लॉन्च हो सकती है अगर हीरो चाहे तो, कि OLA उसका सपना ही देख सकता है। तो यार ये लोग क्यों नहीं आगे जाना चाह रहे हैं, क्यों लोग ये परेशान नहीं हो रहे हैं यार, इतना उत्तेजित नहीं हो रहे जितना OLA हो रहा है। तो पहले हमें ये जानना पड़ेगा कि आप लोगों को ऐसे ईवी बांट नहीं सकते, आपको ईवी बेचना है। और इंडिया में आज भी लोग इंटरनल कंबस्टन इंजन, जिसको आईसीईवी बोलते हैं, आइस, तो उसको ज़्यादा प्रेफर करते हैं। क्यों? क्योंकि अगर आप एक सस्ती टू व्हीलर बाइक देखो, जो कि पेट्रोल बाइक की बात कर रहा हूँ ऑब्वियसली, अगर वो देखो तो आपको कितने तक में पड़ेगी? सबसे सस्ता आप लोगे पचास साठ हज़ार में तो आ ही जाएगी, मुझे जो लगता है। आप स्कूटर भी देखोगे तो आप साठ सत्तर हज़ार में आ ही जाएगी। पर अगर आप वहीं पे एक टू व्हीलर ईवी बाइक लो जो कि OLA की है, स्पेशली मैं OLA की बात करूँ तो 1 लाख के नीचे कुछ नहीं आ रहा। और अगर आपको सब्सिडी भी मिलेगी तो भी आपको कोई ख़ास ज़्यादा फ़ायदा नहीं हो रहा। तो पहला जो कॉस्ट होगा एक व्हीकल को ख़रीदने का, क्योंकि वो ईवी के मामले में ज़्यादा होगा, तो इंडियन कंज्यूमर उससे भी थोड़ा सा हिचकिचाएंगे ईवी को ख़रीदने से। अब आता है दूसरा पॉइंट, हम दूसरे पॉइंट को डिस्कस करेंगे। दूसरा पॉइंट ये है कि यार इतने पेट्रोल और डीजल से गवर्नमेंट टैक्सेस कमा रही है, तो वो टैक्सेस को तो गवर्नमेंट ऐसे ही जाने नहीं देगी। तो गवर्नमेंट क्या करेगी, गवर्नमेंट को क्या करना चाहिए? गवर्नमेंट एक अल्टरनेट रेवेन्यू सोर्स जब तक नहीं खोज लेती अच्छी, तो गवर्नमेंट भी नहीं चाहेगी कि आप इतनी जल्दी ईवी पे शिफ्ट हो। अगर शिफ्ट होते हो तो वो बिजली के दाम भी बढ़ाएंगे, पर बिजली में क्योंकि उनको इशू आएगा, यार कैसे हम बिजली को मापेंगे कि कौन पर्सनल यूज़ के लिए ले रहा है, कौन ईवी चार्ज कर रहा है। तो ये सारी चीज़ें हैं जिसके वजह से गवर्नमेंट भी उतनी तेज़ी से नहीं चाहती कि रातों रात ये सारी चीज़ें बदल जाएं। ऑल्दो गवर्नमेंट भी पुश कर रही है कि सब्सिडी दे, नए नए इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करे जिससे ईवी की सेल्स ज़्यादा हो, लोग ईवी को अडेप्ट करें। बट इसी के साथ आते हैं हम अपने तीसरे पॉइंट पे। तीसरा पॉइंट ये है कि इंडिया एक प्राइस सेंसिटिव मार्केट है। आपको ईवी के बैटरी का कॉस्ट क्या होगा अभी तक क्लियर नहीं है। आपको ईवी का जो चार्जिंग स्टेशन है वो कहाँ कहाँ अवेलेबल होगा, उस पर कितने पैसे देने पड़ेंगे चार्ज करने के अगर हम बाहर चार्ज करते तो। और अगर ईवी टू व्हीलर से सस्ती या एटलीस्ट टू व्हीलर जो कंबस्टन इंजन पे बेस है, अगर कंबस्टन इंजन और ईवी दोनों बराबर रेट पे हो या ईवी अगर कंबस्टन इंजन से सस्ती भी हो जाए, तभी शायद हमें लगता है एक शिफ्ट दिखेगा डिमांड पे। और चौथा, इंडिया में अभी भी एक majority of electricity thermal power plant से प्रोड्यूस होता है। तो अगर कुछ लोग जो है सोचते हैं यार इकोलॉजिकली हम शिफ्ट करेंगे, तो जो इतना इकोलॉजिकली सोचता होगा तो वो ये भी सोचेगा कि इंडिया में ज़्यादातर पावर थर्मल प्लांट से जनरेट हो रहे हैं, जो कि एक अच्छा खासा प्रदूषण कर रहा है, तो उसके वजह से भी शिफ्ट करना अभी तो मुश्किल है। तो ये थी मेरी फाइंडिंग्स, ये था मेरा ओपिनियन। और इसको देख के मुझे तो यही लगता है कि आने वाले तीन चार सालों में या इवन मुश्किल से पाँच सालों में भी OLA अचानक से तो कोई बढ़ के नहीं निकले आएगी, और अगर आती भी है तो OLA को खाने के लिए भी बहुत बड़े बड़े गोला है। ये था आज का हमारा डिस्कशन। आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।